हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का online study academy में। तो पिछले कुछ दिनों से एक golden city जिसे कहा जा रहा है Lost Golden City, जो कि egypt में खोजी गई है, काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है। 3000 साल पुरानी सिटी बताई जा रही है ये, और हाल ही में इसे आर्कियोलॉजिस्ट ने खोजा है। तो आइए इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इसी सिटी के बारे में। तो अभी हाल ही में egypt में आर्कियोलॉजिस्ट ने एक 3000 साल पुरानी सिटी को खोज के निकाला है और कहा जा रहा है कि ये egypt की सबसे बड़ी, सबसे पुरानी एंशिएंट सिटी है। ओके, ये आप देख सकते हैं फोटो में, इस सिटी को खोज के निकाला गया है। तो egypt में जो सबसे बड़ा आर्कियोलॉजिकल डिस्कवरी माना जाता है ये है tomb of Tutankhamun. Okay, Tutankhamun का टॉम जो कि अब से लगभग 100 साल पहले खोजा गया था, इसे सबसे बड़ी डिस्कवरी मानी जाती है egypt में। और ये जो अभी नई सिटी खोजी गई है इसे अब second most important archaeological discovery माना जा रहा है टॉम ऑफ तूतनखामुन के बाद। आप फोटो में देख सकते हैं ये टॉम ऑफ तूतनखामुन है, इंपॉर्टेंट है ये काफ़ी ज़्यादा, क्योंकि egypt की सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट डिस्कवरी मानी जाती है ये। उसके बाद जो ये नई Discovered साइट है ये कहाँ पे लोकेटेड है, तो egypt में जो नाइल रिवर है वहाँ पे लक्सर सिटी के पास कोलोसी ऑफ मेमनन है, मेडिनेट हाबू है और रामेजियम है। तो ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर टूरिस्ट डेस्टिनेशन है, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा टूरिस्ट आते हैं हर साल। तो इसी के आसपास के एरिया में पिछले साल सितंबर के टाइम में जो आर्कियोलॉजिस्ट है वो एक्सकवेशन का काम कर रहे थे। एक्चुअली में वहाँ पे खोजा क्या जा रहा था, तो 100 साल पहले जिनकी टॉम मिली थी किंग तूतनखामुन, ओके, इन्हीं के एक मॉर्चुरी टेम्पल की खोज की जा रही थी कि इनका कोई मॉर्चुरी टेम्पल मिल जाए। और इनके मॉर्चुरी टेम्पल के लिए जो खोजबीन चल रही थी तो आर्कियोलॉजिस्ट को वहाँ पे एक नई सिटी मिल गई। ओके, ये सिटी का निक नेम दिया गया है the lost golden city. Okay, और सिटी का जो नाम है, नाम कहा जा रहा है the rise of Aten. Okay, the rise of Aten कहाँ पे खोजी गई है? लक्सर शहर के पास। तो आइए अब हम मैप में देखेंगे कि ये सिटी कहाँ पे खोजी गई है। तो ये देखिए, ये है अपना देश भारत। भारत से हम आएंगे इधर साइड तो हमें मिलेगा अरेबियन सी। अरेबियन सी से और आएंगे लेफ्ट में तो गल्फ ऑफ एदन मिलेगा। इसके ऊपर हम रेड सी से होते, होते हुए आएंगे तो यहाँ पे हमें देखिए egypt दिखेगा। egypt में हम देखते हैं नील रिवर। ओके, ये जो बीच में है ये नील रिवर है। और यहाँ पे हमें देखना है लक्सर। लक्सर शहर कहाँ पे है? ये रहा लक्सर। तो देखिए लक्सर में ही एक जगह है जिसका नाम है valley of kings. Valley of kings में हम चलते हैं और अंदर देखते हैं। तो यहाँ पे जो मैंने आपको बताया था कि 100 साल पहले जो किंग थे, किंग तूतनखामुन, उनका जो टॉम मिला था वो वैली ऑफ किंग्स में ही मिला था। ये देखिए आपको दिख रहा होगा यहाँ पे। ओके, इसके बाद हम चलते हैं कहाँ पे, जो मैंने आपको प्लेस बताए थे कोलोसी ऑफ मेमनन। ओके, देखते हैं कोलोसी ऑफ मेमनन कहाँ है। तो वैली ऑफ किंग्स से हम चलते हैं लेफ्ट की ओर।
और ये देखेंगे तो यहाँ पे देखिए ये रहा आपका कोलोसी ऑफ मेमनन और इसी के राइट में है mortuary temple of Amenhotep three. Okay, इसके ऊपर जाएंगे तो आपको मिलेगा ये देखिए मेडिनेट हाबू, और इसके नीचे आएंगे आप यहाँ पे तो यहाँ पे आपको देखिए ये मिलेगा रामेजियम। ओके, तो ये देखिए ये जो सारी साइट्स हैं ये पॉपुलर टूरिस्ट डेस्टिनेशन है और इन्हीं के आसपास जो आर्कियोलॉजिस्ट है ये काम कर रहे थे। यहाँ पे जो टूटन खामुन थे उनका एक मर्चुरी टेम्पल खोजा जा रहा था और उसी खोज में 3000 साल पुराना शहर खोज लिया गया। तो ये देखते हैं और शहर के बारे में कुछ। तो देखिए शहर का नाम याद रखिएगा, शहर का नाम दिया गया है द राइज ऑफ एटेन, ये शहर का नाम है। लग्जर में खोजा गया है। लीड आर्कियोलॉजिस्ट थे जाही हवस। ओके, जाही हवस। ओके, तो ये बताया जा रहा है कि किंग एमेनहोटेप थ्री के टाइम की ये सिटी है जिन्होंने egypt में रूल किया था 1391 से 1353 बीसी तक। ओके, मैंने आपको अभी दिखाया था मैप में जो आ, आपका था कोलेसी ऑफ मेमनन, उसी के बगल में था mortuary temple king Amenhotep three का। तो उन्होंने ही यहाँ पे राज किया था, उन्हीं के टाइम की ये सिटी है। तो काफ़ी सारी चीज़ें मिली हैं इस सिटी में एक्सकवेशन के दौरान। यहाँ पे पाया गया कि जो स्ट्रीट हैं, ओके, जो स्ट्रीट हैं, गलियाँ हैं, उनके आसपास घर बने हुए थे और जो घर की दीवारें थीं ये लगभग 10 फीट ऊंची थी। ओके, 10 फीट ऊंची दीवारें पाई गई हैं। इसके अलावा कुछ ज़रूरी सामान भी पाए गए हैं जो कि डेली लाइफ में यूज़ होते हैं, जैसे कि ऑर्नामेंट्स, रिंग वगैरह। ओके, पॉटरी वेसल्स भी मिले हैं, ये आप देख सकते हैं फ़ोटो में। उसके अलावा यहाँ पे एक ये स्केलेटन भी पाया गया है। तो ये सारी चीज़ें निकल के सामने आई हैं जो नई सिटी अभी खोजी गई है। अभी इसमें और भी ज़्यादा खोजबीन की जाएगी, इसके बारे में और भी ज़्यादा डिटेल निकाली जाएगी। अभी तक इतनी ही इन्फॉर्मेशन आई है। तो ये कुछ अब egypt के बारे में यानी मिस्र के बारे में जान लेते हैं। यहाँ की कैपिटल है कायरो, यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज है अरेबिक और जो नेशनल लैंग्वेज है ये है इजिप्शियन अरेबिक। प्रेसिडेंट हैं अब्देल फतेह एल सीसी। यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं मुस्तफ़ा मैडबोली और यहाँ पे करेंसी है इजिप्शियन पाउंड। तो ये स्टैटिक्स चीज़ें आपको egypt से याद रखनी है। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को like ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा share करें अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे इसलिए मेक श्योर बेल आइकन जरूर दबाइएगा। फिर मिलते हैं किसी नए टॉपिक में, तब तक के लिए take care and thank you guys.